हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे Devyani International लिमिटेड के बारे में। तो यहाँ पर जो इनकी लिस्टिंग है वो कैसे हुई है तो उसी के ऊपर चर्चा करते हैं। तो Devyani International Limited listed at a premium on market debt after investor piled into the initial IPO of public offering of the operator of KFC, Pizza Hut and Costa Coffee store in India. जैसा आप सभी को ये चीज़ें तो पता है कि कंपनी KFC और पिज़्ज़ा में, कोस्टल कॉफ़ी में काफ़ी ज़्यादा, अ, मतलब कि एक्टिव है, जिसकी वजह से इन्होंने अपना भी जोमेटो के बाद लेके आए थे अपना आईपीओ और वो अच्छा खासा सब्सक्राइब हुआ है। The stock listed at rupees one forty one a piece on National Stock Exchange NSE, a premium of 56.7% of its IPO price of rupees 90। तो 90 का आईपीओ प्राइस और लिस्ट हुआ था one fifty four, one forty one के बाद। It's a intraday low of rupees one twenty point eighty. The stock ended its first day at rupees one twenty two point six, तो थर्टी सिक्स पॉइंट समथिंग, जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो क्लियरली अगर मैं आपको थोड़ी सी पिक्चर क्लियर करना चाहूँ तो मैं ये बताऊंगा कि स्टॉक की जो लिस्टिंग है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त हुई है। जैसा कि आप सभी को पता है कि मार्केट में इस टाइम इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी है कि कोई भी स्टॉक, कोई भी कंपनी अगर अपना स्टॉक लेके आती है, अपना आईपीओ लेके आती है, तो वो एक बम्पर लिस्टिंग हो रही है, जिसकी की वजह से इस साल सबसे ज़्यादा आईपीओ आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है। The IPO receive 116.7 more demand than the share of offer, became the eighth most subscribed issue as so far. तो इस साल की अगर बात करें तो ये एट्थ मोस्ट सब्सक्राइब्ड, अ, आईपीओ बन चुका है। तो जो इस हिसाब से देखा जाए तो शुरुआत काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई है शेयर में और काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिमांड भी है। अ, बाकी अगर मैं, अ, पर्सनली अपनी ओपिनियन दूँ तो मुझे जोमेटो पहले से पसंद नहीं था। उसके पीछे रीज़न ये था कि कंपनी काफ़ी टाइम से लॉस मेकिंग थी और बस एक हाइप बन गई थी कि जोमेटो अपना आईपीओ लेके आ रहा है। लोगों ने काफ़ी खूब सब्सक्राइब किया, उसके बाद लोगों ने यहाँ पर जैसे ही सब्सक्राइब हुआ अपने अच्छे खासे पैसे भी कमाए। वहीं पर अगर बात करें KFC की इसकी, तो यहाँ पर कंपनी के बारे में अभी ज़्यादा डाटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर फिर भी पर्सनली मेरा ओपिनियन जानने की कोशिश करें तो मैं बताऊंगा कि ये शेयर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है अगर कंपेयर करें जोमेटो से। और यही चीज़ हमें यहाँ पर आज लिस्टिंग में भी देखने के लिए मिली। तो ये एट्थ मोस्ट सब्सक्राइब्ड, अ, आईपीओ बन चुका है इस साल का, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव साइन है। बाकी आप में से कितने लोग हैं जिन्हें ये आईपीओ मिला था तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जिनका ये आईपीओ सब्सक्राइब हो गया था। बाकी जो अभी इसके बारे में बाइंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि अभी ये सब्सक्राइब हुआ है तो शायद आपको इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने के लिए मिले, जैसा कि यहाँ पर एक्सैरो टाइल्स के साथ भी हुआ। वहाँ पर भी आज उनके दो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने तकरीबन 5 लाख शेयर जो है वो डंप किए हैं, जिसकी वजह से आज उसमें गिरावट देखने के लिए मिली थी। अगर आपने वो वीडियो चेक नहीं की तो आप चाहें तो वीडियो सेक्शन में जाके वो भी वीडियो चेक कर सकते हैं। बाकी आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अभी के लिए दोस्तों इतना ही।